बढ़ते प्रदूशन को देखते हुए बाजार में एलेक्ट्रिक वाहन की खरीद में बढ़ोत्तरी हो रही है वैसे तो बाजार में सेंकडो मॉडल के एलेक्ट्रिक स्कूटर उपलब्ध है किसी की रेंज जादा है तो कोई पावर खूब देता है किसे स्कूटर की फास्ट चार्जिंग उसकी खासियत है तो कोई देखने में अच्छा नज़र आता है लेकिन हम आपको आज एक ऐसे इसकूटर के बारे में बताएंगे जिसकी खूबिया इन सभी से अलग है इसमें फीचर्स तो मेहंगे स्कूटर वाले हैं लेकिन कीमत बेहत कम है नमस्कार मैं ब्यूटी रॉय आप देख रहे हैं पंजाबकेस्टी.डाट कॉम एलेक्रिक स्कूटर बनाने वाली भारती कंपनी जेमोपाई की स्कूटर में इतनी खूबिया हैं कि आपको सभी खूबियों में एक ही स्कूटर में लाने के लिए मोटा पैसा खर्च करना पड़ सकता है लेकिन जेमोपाई आपका यह सपना साथ हजार से भी कम रुपए में पूरा कर सकती है आप भी अगर पेट्रोल की बढ़ती कीमतों को देख कर परिशान हो चुके हैं और कम कीमत में नया एलेक्रिक स्कूटर खरीदना चाहते हैं तो बतादे कि नौइडा बेस्ट एलेक्ट्रिक वेकल स्टार्टप कंपनी जेमोपाई ने गराहकों के लिए नया राइडर सूपर मैक्स एलेक्रिक स्कूटर लॉंच कर दिया है जी हाँ, कमपनी ने अभी चार मॉडल बाजार में उतारा है जिसमें राइडर और राइडर सूपर मैक्स सबसे लोगप्रिये स्कूटर है साल 2017 में इसकी शुरुवात हुई थी और आज यह देश का लोगप्रिये ब्रांड बन चुका है महीं बात करें इसके रेंज और बैटरी चार्जिंग पावर की तो इस मामले में जेमोपाई का स्कूटर अपने दूसरे कॉमपेटीटर से काफी अलग है एक बार चार्ज होने के बाद यह 90-120 किलोमीटर की रेंज देता है बैटरी चार्ज करने पर भी आपको फास्ट स्पीर मिलती है इस स्कूटर की 80% बैटरी महस दो घंटे में चार्ज हो जाती है और फुल चार्जिंग में आपको धाई घंटे से भी कम समय लगेंगे जेमोपाई के इस स्कूटर की सबसे खास बात यह है कि यह महस 7 सेकंड के भीतर में अपनी टॉप स्पीड पकड़ लेता है कमपनी की वेबसाइट के मुताबिक 6.5 सेकंड में यह 40 की स्पीड पकड़ लेती है जबकि इस स्कूटर की टॉप स्पीड 50 किलोमिटर प्रती घंटे की है इसमें अंति ठेप टकनीक और डिजिटल डिस्पले के साथ खुबसूरत डिजाइन भी दिया गया है ऐसा नहीं है कि एलेक्ट्र की स्कूटर में बैटरी का दम होने की वज़े से यह सिर्फ स्पीड ही देता है आपको जेमोपाई के इस स्कूटर में दमदार पावर भी नजर आएगी जो 150 किलो का वजन लाद कर सरपट भाग सकता है इसके जरीया आपके प्रती किलोमिटर रनिंग कॉस्ट 10 से 15 पैसे रह जाती है और तो और बैटरी पर कमपनी 3 साल की वरेंटी भी देती है अब बात करते हैं स्कूटी की सबसे बड़ी भज़र जिस कारण लोग से जादा खरीद रहे हैं तो बतादे कि इसे चलाने के लिए ना तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत पड़ेगी ना ही इसका कोई रजिस्ट्रेशन कराना होगा कमपनी का दावा है कि इसी खूबी की वज़़ा से यह एलेक्ट्रिक स्कूटर स्टूडेंट की पहली पसंद बन रहा है जिमुपाई शेहरी जीवन को बदलने की दिशा में आगे बढ़ रहा है जिमुपाई का उद्देश रहे भविश में एक ऐसे शेहर को बनाना जो पर्यवरन के लिए सही होगी है फिलाल इस नए एलेक्ट्रिक स्कूटर पर आपकी क्या राह है कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहे